नमस्कार। क्या आपको जीवन जीने के लिए ये ग्यारह नियम पता है? आपको जीवन कैसे जीना चाहिए, जीवन जीने का क्या तरीका है, जीवन किन मापदंडों पर जीना चाहिए, उसके लिए बड़े-बड़े विद्वानों ने ये ग्यारह नियम बनाए हैं। ये ग्यारह नियम बड़े-बड़े शास्त्रों में और हर जगह ये ग्यारह नियम लिखे हुए हैं। अगर आपको एक अच्छी लाइफ जीनी है, अगर आपको अपने समाज में प्रतिष्ठा रखनी है, अगर आपको अपनी फैमिली को एक अच्छी शिक्षा और एक अच्छी परवरिश देनी है, तो आपको ये ग्यारह नियम जानने बहुत जरूरी होंगे। अगर इन ग्यारह नियमों में से एक भी नियम आपने तोड़ दिया ना, तो आपकी लाइफ बैलेंस अनबैलेंस हो सकती है। और ये जाने अनजाने में ग्यारह नियम आप भी जानते हो, लेकिन आप क्या करते हो, आप इग्नोर करते हो। अरे यार ठीक है यार, कर लेंगे यार, और ठीक है थोड़ा बहुत तो चलता है और ऐसे होता है। फिर अभी शुरुआत में आप इनको नेगलेक्ट करते हो, लेकिन जैसे जैसे समय बीतता है ना, आप रिग्रेट करते जाते हो। आपको एक फीलिंग आती है कि यार नहीं यार, मैं उस वक्त ऐसा करता तो मेरे लाइफ के लिए बेटर रहता, मैं उस वक्त अपनी लाइफ के लिए ऐसा करता तो मेरे लिए बेटर रहता। उस वक्त जब प्रेजेंट टाइम में होते हो ना आप, फिर आपको वो रिग्रेट होता है कि यार मेरे को उस वक्त ये करना चाहिए था। लेकिन आप क्या करते हो, आप इग्नोर कर देते हो उन बातों को, इतना सीरियसली नहीं लेते हो, और फिर आपको पछताना पड़ता है। वो ग्यारह नियम क्या हैं आज अपन बात करेंगे, और आपको इनको अभी से फॉलो करना शुरू कर देना चाहिए अगर आपको एक अच्छी और एक व्यवस्थित लाइफ जीना है तो। नंबर वन, बात करने का तरीका। आपके लाइफ में आपको किसी दूसरे से बात करने का तरीके का कैसा एक व्यवहार होना चाहिए वो पता होना चाहिए। आपकी बोली ही एक ऐसी चीज़ है ना कि आप सामने वालों को अपनी बोली से मंत्र मुग्ध कर सकते हो, उनको अट्रैक्ट कर सकते हो, और उसी बोली से आप सामने वालों को दुश्मन बना सकते हो। डिपेंड ऑन your. आपकी बोली जितनी ज़्यादा अच्छी होगी ना, आपका चरित्र जितना ज़्यादा ऊपर उठेगा, और आपकी बोली जितनी ज़्यादा खराब होगी ना, तो आपका चरित्र जितना ज़्यादा डाउन होगा। किसी को तू तड़ाक की भाषा से बात ना करें, हमेशा सामने वालों को रेस्पेक्ट देकर बात करें। आपका बात करने का तरीका ऐसा होना चाहिए कि सामना, सामने वाला दो मिनट में आपको जज कर ले कि नहीं यार किस टाइप का ये बंदा है, किस टाइप का ये व्यक्ति है। अपनी बात करने का तरीका, बात करने का लहजा ऐसा रखे ना कि बस सामने वाला आपको सुनता और सुनता ही रह जाए।
सेकंड, आपके कपड़े पहनने का तरीका। हर इंसान कपड़े पहनते हैं, लेकिन बहुत से इंसानों को आपने देखा होगा, उनकी ड्रेसिंग सेंस देखी होगी, आपको अट्रैक्टिव लगती होगी, यार वाह यार क्या कपड़े पहनता है, वाह क्या लुकिंग उसकी। हर वक्त ब्रांडेड कपड़े पहनना ही आपको क्या लगता है कि नहीं यार ड्रेसिंग सेंस ब्रांडेड कपड़े पहनने से ही होती? नो नेवर। आपके कपड़े चाहे पुराने पुराने हो कोई फ़र्क नहीं पड़ता, लेकिन आपके कपड़े हमेशा साफ सुथरे और व्यवस्थित होने चाहिए। ड्रेसिंग सेंस हमेशा व्यवस्थित होना चाहिए। आप बिजनेस कर रहे हो तो बिजनेस का ड्रेसिंग सेंस होना चाहिए, आप कहीं जॉब कर रहे हो तो वहाँ पर ड्रेसिंग सेंस अलग होना चाहिए, आप घर पे हो तो वहाँ पे आपका ड्रेसिंग सेंस अलग होना चाहिए। आपकी मतलब ड्रेसिंग सेंस ऐसा होना चाहिए आप जहाँ जाओ तो लोग देखें कि नहीं यार वाकई में आपके कपड़ों से जज कर ले कि यार किस टाइप का आदमी है। तो अपने व्यवहार में, अपने जीवन में ड्रेसिंग सेंस हमेशा अच्छी रखना। थर्ड, आपका व्यवहार, आपका बिहेवियर, आपका व्यवहार लोगों से तय करता है कि आप कितना ऊंचा जाओगे। ध्यान रखना, आपके जीवन में आपकी शिक्षा और आपका अनुभव ही आपको आगे नहीं ले जाती है। इनका रोल तो बड़े-बड़े विद्वान कहते हैं ना, इनका रोल तो बहुत ही छोटा होता है। आपका लोगों से कैसा बिहेवियर है वो डिपेंड करेगा कि आप कितना ऊपर तक जाओगे और आप कितना नीचे तक जाओगे। अगर आप लोगों से अच्छे मानवीय संबंध बना के रखोगे ना तो आपकी सफलता हमेशा निश्चित रहेगी। और अगर आप लोगों से मानवीय संबंध अच्छे नहीं होंगे ना, आप लोगों से बिहेवियर अच्छा नहीं रखोगे ना, तो आप जीवन में कभी भी सफल नहीं हो सकते। तो आपको आगे बढ़ने के लिए लोगों से हमेशा अच्छा व्यवहार करना होगा, अच्छा बिहेवियर करना होगा, तभी आप आगे बढ़ सकोगे। फोर्थ, आपके सोचने का तरीका। आपका दिमाग क्या सोचता है, आप क्या करते हो। सबसे बड़ी बात तो ये कि दिमाग में हमेशा जो इंसान पॉजिटिव सोच रखता है ना, कुछ भी कर सकता है। आप किसी भी कंडीशन में, इन एनी सिचुएशन में आपको नेगेटिव थिंकिंग नहीं लानी है, हमेशा पॉजिटिव थिंकिंग रखनी है। अगर आप अपने दिमाग में इन एवरी कंडीशन में भी अगर पॉजिटिव सोच रखोगे ना, तो आपको कोई मात नहीं दे सकता है और आप जीवन में कभी भी ठोकर नहीं खा सकते। जीवन में हमेशा आगे बढ़ने के लिए आपको पॉजिटिव सोच रखनी होगी। फिफ्थ, पैसे कमाने का तरीका। आपको ये नॉलेज होना चाहिए कि पैसे कैसे कमाए जाए और पैसे किस तरीके से कमाए जाए। पैसे तो हर कोई कमाता है, कोई जुए से कमाता है, कोई दो नंबर से कमाता है, कोई छल कपट से कमाता है, कोई कैसे कमाता है, लेकिन पैसे कमाना भी एक तरीका होता है। पैसा हमेशा ईमानदारी से कमाया जाना चाहिए, पैसा हमेशा मेहनत और हार्ड वर्क से कमाया जाना चाहिए। आप दो नंबर से, आप छल कपट से और आप किसी का अहित करके पैसा कमाओगे ना, तो वह पैसा आपके कभी भी काम नहीं आएगा।
वह पैसा आपको क्षणिक सुख दे सकता है, एक सेकंड का सुख दे सकता है, कुछ दिनों का सुख दे सकता है, छल कपट वाला पैसा कुछ महीनों का सुख दे सकता है, लेकिन अंत में वह पैसा आपको दुख दे के जाएगा, छल कपट से कमाया हुआ पैसा। इसलिए पैसा कमाने का तरीका भी आपको पता जरूर होना चाहिए। सिक्स, पैसा बचाने का तरीका। पैसा तो आप कमा लोगे, लेकिन जब आपको पैसा बचाने का तरीका नहीं पता होगा ना, तो आप समझ लो कितना ही पैसा कमाओगे, वो पैसा आपके पास में सेविंग होगा नहीं, वो पैसा उड़ता जाएगा। पैसे की सेविंग का नॉलेज होना भी आपको बहुत ज़रूरी है। हमेशा जीवन में ध्यान रखना कि सिर्फ पैसे कमाने पे ही लग, नहीं लगे रहो, उस पैसे को कहाँ सेविंग करना है, कहाँ इन्वेस्ट करना है, ये भी आपको नॉलेज होना बहुत ज़रूरी है। खाना खाने का तरीका, जी हाँ, आपके खाना खाने का तरीका बिल्कुल सही होना चाहिए। आप कहोगे सर ये जीवन जीने के नियम में खाना खाने का तरीका कैसे आ गया? बिल्कुल आ गया। आप खाना किस तरीके से खाते हो आपको पता है। कभी कभी ऐसा आप जल्दबाजी में खा जाते हैं, बस मुझे वो काम करना है, दिमाग जब आप खाना कर रहे हो तो भी आपका दिमाग बिजनेस में लग रहा है। अरे यार, आप सब कुछ किस लिए कर रहे हो? आप अपनी फैमिली के लिए कर रहे हो, आप अपने स्वयं के लिए कर रहे हो। लेकिन जब आपका स्वास्थ्य अच्छा नहीं रहेगा, वह खाना आपके पेट के अंदर ही नहीं पचेगा, तो वह पैसा किस काम का। इसलिए आपके खाना खाने का तरीका सही होना चाहिए। बिल्कुल आराम से बैठकर खाना खाए, व्यवस्थित खाना खाए, खाना चबा चबा के खाए, तो वो आपके शरीर आपके अंदर में गुण करेगा। एट, सांस लेने का तरीका। आपको जीवन जीने के नियम ये भी होना चाहिए कि आपको सांस कैसे लेनी चाहिए। एक तो आप ऐसे ऐसे सांस ले रहे हो, सांस बहुत, सांस बहुत ही डीपली और एक व्यवस्थित तरीके से आपको सांस लेनी चाहिए। पता है आपको सांस लेने के तरीके से इंसान की जीवन का निर्भर करता है कि कितनी लंबी आयु वो जिएगा। इसलिए हमेशा जब भी सांस ले तो एक पूरे शरीर में आपकी सांस जानी चाहिए, अंदरूनी डीपली तक वो सांस जानी चाहिए। वह सांस लेने के तरीके से इंसान हमेशा स्वस्थ रहता है। ये जीवन में हमेशा ध्यान रखना है। नाइन, सोने का तरीका। आपका सोने का तरीका भी व्यवस्थित होना चाहिए। यूँ नहीं कि रात के बारह बजे आ रहे हो, बारह बजे सो रहे हो, सुबह कभी आठ बजे उठ रहे हो, कभी दस बजे उठ रहे हो, कभी रात को एक बजे सो रहे हो। नो, नेवर, ऐसा नहीं होना चाहिए। आपकी लाइफ व्यवस्थित होनी चाहिए कि दस बजे सोना है तो दस बजे सोना है, सुबह पाँच बजे उठना है तो पाँच बजे उठना है। एक व्यवस्थित लाइफ होनी चाहिए। यूँ नहीं कि रात को कितनी बजे आ रहे हैं, कितनी बजे सो रहे हैं, कितनी बजे उठ रहे हैं। अगर आप ऐसा करोगे ना तो आपकी दिनचर्या अव्यवस्थित हो सकती है, आपका स्वास्थ्य खराब हो सकता है। इसलिए अपने सोने का तरीके का ढंग सही कर लेना आप। आपके कार्य करने का तरीका, आपके काम करने का तरीका भी व्यवस्थित होना चाहिए। आप कहीं पे भी काम कर रहे हो तो आप अपने कलीग से कैसा व्यवहार कर, कर रहे हो, आप अपने कस्टमर से कैसा व्यवहार कर रहे हो, आपके कार्य करने के तरीके से आपके झलकता है कि आप जीवन में कितना आगे बढ़ोगे। आपको कार्य करने का तरीका ऐसा होना चाहिए कि सामने वाला आपके कार्य करने से इम्प्रेस हो जाए। यूँ नहीं कि बस हाँ बस कर रहे हैं कर रहे हैं कर रहे हैं, उस कार्य में लगन और मेहनत से कार्य करें।
लास्ट इलेवन, संकट से निकलने का तरीका। हर इंसान के जीवन में विपत्ति आती है तो आपको भी उस विपत्ति में घबराने की जरूरत नहीं, जरूरत नहीं है। उस विपत्ति से निकलने का तरीका आपको आना चाहिए, तभी आप जीवन में अच्छी तरीके से आगे बढ़ पाओगे। जब भी संकट आए तो संकट में कभी घबराना नहीं, धैर्य रखें और संकट में कोई भी बड़ा निर्णय न लें। संग जब जब आप संकट आए और संकट से आप अच्छी तरह से निकल जाओगे ना, तो आप जीवन में कभी भी मात नहीं खाओगे।